सब्सक्राइब कीजिए बी न्यूज चैनल को और सबसे पहली ताज़ा खबर जानने के लिए इस बैल आइकन को भी दबाए नमस्कर मेहुट जिसकुमार सिंग और आप देख रहे हैं बी नूज क्रोना जैसे मामारी की बीच एक खबर ट्रेंड कर रहती एस्टो नोवा उलका पेंड आकिर उलका पे के करीब 63 लाग किलोमेटर की दूरी से गुजरा है इसके पहले यह एस्टो नोड बारम मार्च 2009 को दो दस मलो 6 याड क्रोड किलोमेटर की दूरी से गुजरा था अब धर्तिक के लोगों को घबराने की कोई जरूरत नहीं है क्योंकि इसके गुजरने के साथ ही दुनिया भ 11 साल बाद भी धर्तिक के करीब से गुजरेगा लेकिन उसकी दूरी एक दस मलो 9 जीरो क्रोड किलोमेटर होगी आपको बता देंगी यह 11 साल पर धर्तिक के आसपास से गुजर जाता है 2031 के बाद 2042 फिर 2068 और उसके बाद 2089 में भी धर्तिके बगल से निकलेगा 1989 में यह धर्तिके बेहत करीब से निकलेगा उस समय इसकी दूरी अभी की दूरी से 3.5 जुना कम हो गयानी अभी वह 63 लाग किलोमेटर की दूरी से निकला है 2089 में 17.7 लाग किलोमेटर की दूरी से निकलेगा यह अश्टरोइड की धर्ति से सबसे कम दूरी वाली होगी अश्टरोइड को लेकर अगले से 187 साल का कैलेंडर बना रखा इससे यह पता चलेगा कि यह अश्टरोइड कब-कब धर्ति से कितनी दूरी से निकलेगा आपको बता दे कि बैग्यानिक ने एस्टोनेट को लेकर अगले 117 साल की कलेंडर बना रहे हैं से पता चलता है कि या एस्टोनेट कब कब धर्ती से कितनी दूरी से निकलेगा दोचार उन्यासी के बाद एस्टोनों 1998 ओवाटू साल 1227 में प्रिध्वी से करेब 25 तौस्वनों एक लाग किलो मिटर की दूरी से निकलेगे हैं बैग्यानिक ने इससे फोर्ट पी एचो की सरड़ी में रखा है और वी खबरों देखने के लिए इस वी नियू चैनल को सब्क्राइब करें वीडियो अच्छे लगती है तो लाइक करें मिलते हैं फिर एक नई खबर नई जनकारी के साथ तब तक के लिए नमस्कार जैहिंद